Welcome to Caution Study मित्रों। Caution Study के चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो जल्दी जल्दी मित्रों आ जाइए, जल्दी जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। जो जो बच्चे नए हों वो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो मित्रों हम शुरू करते हैं सीधा क्वेश्चन पर। आ, लेट करने से कोई मतलब नहीं है, बातें तो बाद में भी हो सकती हैं। तो क्वेश्चन नंबर हम इक्यावन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन क्या कह रहा है, एक यूनिवर्सल मोटर की चाल भार बढ़ने पर क्या होती है? तो एक यूनिवर्सल मोटर की चाल भार बढ़ने पर घटती है। तो मित्रों ये भी बता दें कि हम एक से लेकर के पचास तक इससे पहले वाले वीडियो में सबमिट कर चुके हैं। अगर वो वो लेक्चर आप ना देखे हो, सबसे पहले वो उसको देखिए तब इसको देखिए। तो हम इक्यावन नंबर पर चलते हैं। एक यूनिवर्सल मोटर की चाल भार बढ़ने पर क्या होती है मित्रों? तो घटती है। आइए क्वेश्चन नंबर बावन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बावन कह रहा है, एक एसी श्रेणी मोटर की अपेक्षा एक यूनिवर्सल मोटर में डॉट डॉट वाले ब्रश का उपयोग किया जाता है। तो किस ब्रश का प्रयोग किया जाता है? उच्च प्रतिरोध वाले ब्रश का प्रयोग करते हैं मित्रों। यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हम तिरपन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरपन कह रहा है, एक कंपन सेटिंग बाइंडिंग युक्त यूनिवर्सल मोटर की घूमने की दिशा या तो फील्ड हुआ डॉट डॉट और डॉट डॉट बाइंडिंग में धारा की दिशा बदलकर बदल सकते हैं। तो क्या बदल सकते हैं मित्रों? तो यहाँ पर आर्मेचर कंपन सेटिंग को बदल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चौवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौवन हमारा कह रहा है, श्रेणी मोटर की तुलना में यूनिवर्सल मोटर में वायु अंतराल होता है। श्रेणी मोटर की तुलना में यूनिवर्सल मोटर में वायु अंतराल कैसा होता है मित्रों? तो वायु अंतराल जो होता है वो कम होता है। आइए क्वेश्चन नंबर हम पचपन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पचपन कह रहा है, सामान्य घरेलू खाद्य मिक्सर में स्पीड कंट्रोल के लिए किस विधि का उपयोग की जाती है? तो मित्रों कौन सी विधि का प्रयोग किया जाता है यहाँ पर? यहाँ पर हम जो है टैप्ड फील्ड विधि का प्रयोग करते हैं। किस विधि का प्रयोग करते हैं? तो टैप्ड फील्ड का प्रयोग करते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर हम छप्पन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छप्पन हमारा कह रहा है, एक यूनिवर्सल मोटर के अभिलंब डॉट डॉट मोटर के अभिलक्षण से मिलते जुलते समय सॉरी मित्रों होते हैं। क्वेश्चन फिर से पढ़ लेते हैं। एक यूनिवर्सल मोटर के अभिलक्षण डॉट डॉट मोटर के अभिलक्षणों से मिलते जुलते होते हैं। तो वो कौन से मोटर होते हैं मित्रों? तो डीसी सीरीज मोटर जो होते हैं वो लगभग लगभग यूनिवर्सल मोटर्स के अभिलक्षण से मिलते जुलते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर हम सत्तावन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्तावन हमारा कह रहा है, सिंगल फेज मोटर में केंद्राभिसारी स्विच का उद्देश्य क्या होता है? सिंगल फेज मोटर में केंद्राभिसारी स्विच का उद्देश्य क्या होता है मित्रों? तो जैसा कि चारों ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी हमारा सही है, पचहत्तर परसेंट गति प्राप्त करने पर स्टार्टिंग बाइंडिंग को डिस्कनेक्ट करना इसका उद्देश्य होता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन कह रहा है, सिंगल फेज मोटर में मेन स्विच और स्टार्टिंग बाइंडिंग स्थित होती है। तो कितनी दूरी पर स्थित होती है मित्रों? तो 90 अंश की दूरी पर स्थित होती है। सिंगल फ़ेज़ मोटर में मेन बाइंडिंग और स्टार्टिंग बाइंडिंग स्थित होती है तो कैसे स्थित होती है? 90 डिग्री पर नब्बे अंश दूरी पर स्थित होती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन कह रहा है, स्टार्टिंग के समय यूनिवर्सल मोटर द्वारा विकसित बल आघूर्ण रनिंग बल आघूर्ण का प्रतिशत कैसा होता है मित्रों? तो 450 प्रतिशत होता है। कितना होता है? 450 प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 60 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है, यूनिवर्सल मोटर निम्न में से किसके समान सिद्धांतों पर कार्य करता है? यूनिवर्सल मोटर जो होता है निम्न में से किसके समान सिद्धांत पर कार्य करता है मित्रों? तो डीसी मोटर के सिद्धांत पर कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इकसठ हमारा कह रहा है, एक कलीय प्रेरण मोटर का आरंभिक बलाघूर्ण कैसा होता है? तो एक कलीय प्रेरण मोटर का आरंभिक बलाघूर्ण मित्रों कितना होता है? शून्य होता है। आइए क्वेश्चन नंबर बासठ को देखते हैं। अस्थायी धारिता मोटर में किस प्रकार की बाइंडिंग की जाती है? अस्थायी धारिता मोटर में किस प्रकार की बाइंडिंग की जाती है मित्रों? तो स्कैन बाइंडिंग की जाती है। अस्थायी धारिता मोटर में स्कैन।